बारिश का मौसम आ गया है और ये किसे अच्छा नहीं लगता है, पर इस मौसम में अपने बालों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हो सकती है बहुत सारी परेशानियाँ। क्योंकि इस मौसम में ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और बालों का झड़ना, गिरना, चिपचिपाहट जैसी समस्याएँ आम हो जाती हैं। और कभी हम बारिश के पानी में अगर भीग जाए ना तो हमारे बालों को भी नुकसान हो सकता है, क्योंकि बारिश का पानी एसिडिक होता है जो कि बालों की जड़ों को नुकसान पहुंचाता है, जिससे hairfall तो होता ही है, बाल फ्रीजी हो जाते हैं, साथ में डैंड्रफ हो जाती है। तो आज आपको मैं एक ऐसी रेमेडी बताऊंगी जिससे आपको बारिश में भीगने से डर नहीं लगेगा, आप जितना मर्जी नहाएं आपके बालों को नुकसान नहीं होगा। साथ में कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपके बाल हमेशा हेल्दी रहेंगे। इस मौसम में बालों में बहुत जल्दी चिपचिपाहट सी होने लगती है, बाल बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, तो बालों को क्लीन रखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपने बालों को हफ्ते में दो से तीन बार शैम्पू वॉश ज़रूर करें। साथ में स्कैल्प की क्लेंजिंग के लिए आप Homemade Herbal Shampoo भी यूज़ कर सकते हैं और उसकी वीडियो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, आप जाकर ज़रूर देखना। Homemade Herbal Shampoo use करने से आपके बालों में एक तो नेचुरल मॉइस्चर बना रहेगा, डैंड्रफ की समस्या दूर होगी और hairfall भी कंट्रोल होगा। और गीले बालों के साथ कभी भी बाहर ना जाएं, क्योंकि धूल, मिट्टी, पोल्यूशन, ह्यूमिडिटी आपके बालों को बहुत नुकसान पहुंचा सकती है। इसलिए अपने बालों को हमेशा कवर करके ही बाहर निकलें। वैसे तो बारिश में भी बालों को भीगने से बचाना चाहिए, अगर फिर भी आपके बाल भीग जाएँ तो बालों का खास ख्याल रखें, बालों को अच्छे से क्लीन करें, बालों को सुखाएं और फिर जो मैं हेयर मास्क बता रही हूँ इसे आप रेगुलर यूज़ करें। जब भी आपने बालों को शैम्पू वॉश करना है उससे पहले इस हेयर मास्क को लगाकर हल्के हाथों से स्कैल्प की मसाज करनी है। उसके बाद शावर कैप जरूर लगाएं, फिर 30 टू 45 मिनट के लिए इसे बालों में लगा रहने दें। उसके बाद बालों को शैम्पू से वॉश कर लें। इसे यूज़ करने से एक तो आपका hairfall control होगा, रीग्रोथ अच्छी हो जाएगी, बालों का टेक्सचर इंप्रूव होगा, बालों की जड़ें मजबूत होंगी। अगर दो मुँहे बाल हैं या फिर डैमेज्ड हो चुके हैं हेयर तो उन्हें भी रिपेयर करने में ये बहुत हेल्प करने वाला है। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं इस खास रेमेडी को जो कि आपके बालों के लिए काफ़ी हेल्दी है। तो इस रेमेडी के लिए आपको एक प्याज चाहिए, इसको आपने छील कर धो लेना है और कद्दूकस करके इसका जूस निकाल लेना है। इसमें सल्फर होता है जो कि कोलेजन प्रोडक्शन को बूस्ट करता है, जिससे हमारे बालों की जड़ें मजबूत होती हैं, hairfall control होता है, साथ में बालों को दोबारा उगने में भी हेल्प करता है। तो जितना ही प्याज का रस है उतना इसमें हम एलोवेरा जेल ऐड करेंगे। तो ये कम से कम तीन चम्मच के करीब प्याज का रस है, इसमें मैं तीन चम्मच ही एलोवेरा जेल डालूंगी। पहले ये दो चम्मच एलोवेरा जेल इसमें मिक्स कर लेते हैं, फिर एक चम्मच बाद में इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा जेल है प्लांट वाली तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा जेल आपके बालों के लिए एक परफेक्ट रेमेडी है। अगर आप इसे रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपके बालों का टेक्सचर काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाता है और बारिश के दिनों में ज़्यादातर बाल फ्रीजी हो जाते हैं तो एलोवेरा जेल उन्हें स्मूथ बनाने में हेल्प करती है। देखिए मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, अगर आप इसे यूज़ करेंगे ना तभी आपको पता चलेगा कि ये कितनी अच्छी रेमेडी है और आपके बालों को कितना हेल्दी करने वाली है।
बारिश के दिनों में आपने देखा होगा कि स्कैल्प में काफ़ी ईचिंग होती है, फंगल इन्फेक्शन भी हो जाती है, तो इसके यूज़ करने से आपको उससे भी छुटकारा मिलेगा। तो देखिए, मैंने इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक भी हो गई है। तो मानसून के लिए ख़ास हेयर मास्क बनकर रेडी है। इसे आप रेगुलर यूज़ करें और बालों को हेल्दी बनाए रखें। तो आज की रेमेडी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना।